जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था शाहजहाँ की राजनीतिक उपलब्धियाँ, इस वीडियो में शाहजहाँ की स्थापत्य क्षेत्र में उपलब्धियाँ हैं, उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ताजमहल। शाहजहाँ का काल जो है स्थापत्य क्षेत्र में स्वर्णयुग था। शाहजहाँ ने प्रचुर मात्रा में संगमरमर का प्रयोग किया और उसके ऊपर हीरे जवाहरात की जड़ाई की, जिसे हम पच्चीकारी बोलते हैं, जिसकी शुरुआत जहांगीर के समय की थी। शाहजहाँ के समय ये टॉप पे पहुंची थी। पर्सी ब्राउन ने कहा था कि जिस प्रकार से आगस्टस ने रोम को ईंटों से मार्बल में तब्दील किया था, ठीक उसी प्रकार से शाहजहाँ ने आगरे के किले की इमारतों को और अन्य मौलिक इमारतों को मार्बल से जो है जड़ दिया था और उसमें हीरे जवाहरात की प्रचुर मात्रा में काम में लिया गया था, जिसे हम पच्चीकारी बोलते हैं या पित्रा पद्धति बोलते हैं। ताजमहल इसकी पराकाष्ठा है। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं ताजमहल की। ताजमहल अर्जुमंद बानो बेगम उर्फ मुमताज़ महल की याद में बाईस वर्ष तक निर्माण निर्माणाधीन रहा और 1631 से लेकर तिरपन तक इस बेहतरीन इमारत की जो विश्व सांस्कृतिक धरोहर में शामिल है, नौ करोड़ रुपए की लागत और बीस हज़ार मजदूर और बाईस साल इसमें लगे थे। और उस्ताद ईसा खान जो थे इसके प्रधान मिस्त्री थे और उस्ताद अहमद लाहौरी इसके प्रधान वास्तुकार थे, जिन्होंने इसका डिज़ाइन तैयार किया था। उस्ताद ईसा खान के अलावा वेरेनियो जो इटा, इटालियन थे, उन्होंने भी इसमें सहयोग दिया था। इसका मार्बल जो है वो हमारे यहाँ मक, मकराना से ले जाया गया था, नागौर से, और वाइट कलर का ये मार्बल इसमें यूज़ किया गया है। और इसका डोम जो है वो ऑब्लोड स्फेरॉइड है, अंडाकार है, जिसे हम कंदाकार भी बोल सकते हैं। इसकी मीनारें बाहर की ओर झुकी हुई हैं और पच्चीकारी इसमें प्रचुर मात्रा में प्रयोग की गई है। अमानतुल्लाह ने इस पर कुरान की आयतें लिखी थी। और इसके अलावा देखा जाए तो आ, ये नारी दाम यानी हॉवेल ने कहा था कि ये नारी मूर्ति कला का उदाहरण है। वैसे देखा जाए तो ये दाम्पत्य प्रेम का एक अनूठा उदाहरण था और शाहजहाँ ने अपनी संपत्ति का बहुत बड़ा हिस्सा इसमें रखा था। इसके साथ ही शाहजहाँ ने इसमें अपनी कब्र भी खुदवाई थी और उसके इंतकाल के बाद में शाहजहाँ का मकबरा अलग से नहीं है, बल्कि ताजमहल में नूरजहाँ की कब्र के अहाते में ही <clears throat> जो है शाहजहाँ की कब्र है, तो वहाँ पे शाहजहाँ को भी दफन किया गया है। इसलिए ये ताजमहल की कुछ विशेषताएं हैं जो आपने देखी हैं। ताजमहल वैसे चार बाग पद्धति में है, इसके चारों ओर बगीचा है और झरोखे और पानी की बहुत अच्छी व्यवस्था है, फव्वारे वगैरह। यमुना नदी के तट पर आगरा में स्थित है, ये आपको विदित ही है। अब हम बात करते हैं आगरे के किले की इमारतें। आगरे के किले की इमारतें वैसे तो अकबर और जहांगीर ने बनाई थी, लेकिन उन्होंने लाल पत्थर का प्रयोग किया था। उनको शाहजहाँ ने तब्दील किया संगमरमर के द्वारा।
आगरे किले में शाहजहाँ ने सबसे पहले जो इमारत तब्दील की थी वो दीवान आम थी और इसमें इन्होंने जो है मार्बल का प्रयोग किया था। और दीवान आम दरबार होता है, दीवान ख़ास यहीं पर है और दीवान ख़ास जो है उसमें विशिष्ट लोगों के मुलाकात का स्थल इसको माना गया है, वो इसके बिल्कुल एडजॉइनिंग में ही है। इसके अलावा मुसम्मन बुर्ज है जहाँ पर शाहजहाँ आठ वर्ष तक कैद रखे गए थे, ये ताजमहल के बिल्कुल सामने है। इसके अलावा मच्छी भवन है और मोती महल है और नौलखा महल है, अंगूरी बाग मस्जिद है। ऐसे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पर हैं। एक आगरे में जामा मस्जिद है जिसका निर्माण जहाँआरा ने करवाया था। एक आगरे की आगरे किले की मोती मस्जिद जो है वो इस किले की सबसे सुंदर मस्जिद मानी गई है। और इस तरीके से आगरे के किले की इमारतें हैं। शाहजहाँ ने शाहजहानाबाद के नाम से दिल्ली यानी पुरानी दिल्ली को बसाया था। सोलह सौ अड़तीस से लेकर अड़तालीस के दरमियान दस साल में शाहजहाँ ने इस नगर का निर्माण किया और यहाँ पर लाल किले का निर्माण भी किया। और शाहजहानाबाद में लाल किला स्थित है। लाल किले का निर्माण जो है वो हमीद अहमद के निर्देशन में हुआ था। और लाल किले में दीवान आम, दीवान खास, मोती महल और रंग महल ये हैं। मोती मस्जिद भी है यहाँ पर, लेकिन मोती मस्जिद का निर्माण औरंगज़ेब ने करवाया था। और यहाँ पर जो दीवान आम था उसमें शाहजहाँ मयूर सिंहासन रखता था, जिसको तख्ते ताउस बोलते हैं, जो शाहजहाँ का सिंहासन था जिसे नादिर शाह सत्रह सौ उनचालीस में लेके गया था। उसकी चर्चा भी हम करेंगे। तो दिल्ली का जो लाल किला है वो 1648 में ऑफिशियली जो है राजधानी का स्पॉट बनने के कारण शाहजहाँ का दरबार यहाँ पे ही रहता था दीवान आम में। दीवान खास की जड़ाई इतनी सुंदर है कि इसके बारे में कहा गया है कि धरती पर अगर कहीं स्वर्ग है तो केवल यही है, यही है और यही है, क्योंकि इसकी आंतरिक छत इतनी सुंदर है, इसमें हीरे जवाहरात, चांदी और कांच की जड़ाई इतनी शानदार है, ऐसे लगता है जैसे सितारे हैं वो धरती पर आ गए। तो इस तरीके से इसके बारे में ये बात कही गई है। और अब हम बात करते हैं मयूर सिंहासन की। मयूर सिंहासन तख्ते ताउस के नाम से जाना जाता है, जो मयूराकृति में होने के कारण मयूर सिंहासन है। इसका इसका डिजाइनर बेबादल खां था। दो करोड़ रुपए की लागत से यह सिंहासन बना था जिस पर शाहजहाँ बैठता था। और इसके ऊपर कोहिनूर का हीरा जड़ित था, जिससे प्रकाशमान जो जगमग दरबार रहता था। सत्रह सौ उनचालीस में मोहम्मद शाह रंगीला के समय नादिर शाह इसको उठा के ले गया था।